Hello everyone, welcome to Study4Goals. This is Kamlesh Mahto और आज हम बात करेंगे झारखंड के एक महान सपूत के बारे में, झारखंड के मसीहा के बारे में। दोस्तों, वैसे तो कई ऐसे वीर सपूत हुए जो अपने देश, राज्य और समाज का नाम ऊंचा किए हैं, रोशन किए हैं और अपने कर्मों से कई बार अपने राज्य का, अपने देश का और अपने समाज का मस्तक को ऊंचा किया है। मित्रों, अगर हम अपने ही राज्य झारखंड की बात करें तो वैसे कई नाम हैं। बिरसा मुंडा हुए, सिद्धू कान्हू, चांद भैरव और न जाने कितने। इन आ, लोगों का जो योगदान है हमारे राज्य में, हमारे देश में, हमारे समाज में, वह कई बार हमें प्रेरणा का कारण बनता है और हमें आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करता है। दोस्तों, आज हम जिस शख्सियत की बात करने जा रहे हैं उसका नाम है Binod Bihari mahto। दोस्तों, Binod Bihari mahto का जो कंट्रीब्यूशन है इस राज्य में, वह कई बार एक उपेक्षित सा नज़र आता है। तो इस वीडियो का जो मकसद है यह यह है, है कि Binod Bihari mahto कौन थे और उसके सामाजिक, राजनीतिक और शैक्षिक विचार क्या थे और उन्होंने अपने समाज के लिए, अपने राज्य के लिए क्या कुछ किया, हम पूरी इस वीडियो के माध्यम से जानने का प्रयास करते हैं। चलिए आज का वीडियो को हम प्रारंभ करते हैं। हम सबसे पहले देखते हैं Binod Bihari mahto के प्रारंभिक जीवन, उनके जन्म कहाँ हुआ और आ, कैसा रहा उनका बचपन। Binod Bihari mahto का जो जन्म है वो 23 सितंबर 1923 ईस्वी को धनबाद के बलियारपुर इलाके में हुआ था। एक महतो कुर्मी परिवार में किसान थे उसके पिता महेंद्र महतो उनका नाम था और वो पेशे से किसान थे, गरीब थे, वहाँ हुआ था। उनकी प्रारंभिक शिक्षा की बात करें, वो भी प्रारंभिक शिक्षा भी बलियारपुर धनबाद में हुई तथा तत्पश्चात उनकी मिडिल स्कूल झरिया डेभी से हुई तथा हाई स्कूल की शिक्षा धनबाद हाई इंग्लिश स्कूल से हुई। बीच में धनबाद कोर्ट में एक श्रमिक के रूप में भी उन्हें कार्य करना पड़ा। जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि उनका जो पारिवारिक आर्थिक स्थिति थी उतनी सबल नहीं थी, जिसकी वजह से उसे श्रमिक के रूप में कार्य करना पड़ा। श्रमिक के रूप में कार्य करते हुए चूँकि वो बचपन से बहुत पढ़ने में तेज़ थे और बहुत तेजस्वी थे, तो उनको इस कार्य को देखते हुए उनकी नौकरी जल्द ही लग गई थी। धनबाद में ही एक क्लर्क के रूप में वो कार्य करना शुरू कर दिए थे। लेकिन एक घटना एक घटना घटी उनके साथ, जो उनके मुझे लगता है उनके जो भविष्य है, उनके जो करियर है, उनके लिए एक टर्निंग पॉइंट का काम किया। दरअसल हुआ यूँ था कि वह जब एक क्लर्क के रूप में वहाँ काम कर रहे थे धनबाद में, तभी एक वकील ने उस पर तंज कसा, ताना मारा कि भले Binod Bihari mahto बहुत मेधावी हों, तेजस्वी हों, लेकिन ज़िंदगी भर यह यह वकाल मतलब कि एक क्लर्क ही बन के रह जाएंगे। तब से उनके दिमाग में ये चीज़ ठनका और उन्होंने यह ठान लिया कि अब तो वकील बन के ही रहेंगे और उसकी जो बात है, उन्होंने जो तंज कसा उसको मैं गलत सिद्ध करके रहूँगा। तत्पश्चात उन्होंने इंटरमीडिएट के लिए वो नौकरी छोड़कर इंटरमीडिएट के लिए पीके राय मेमोरियल कॉलेज से अपनी इंटरमीडिएट करी और उसके बाद रांची कॉलेज में स्नातक की पढ़ाई पूरी करी और फिर उन्होंने पटना कॉलेज से वकालत की पढ़ाई पूरी की, लॉ किया और फिर धनबाद आकर उन्होंने इसका प्रैक्टिस शुरू किया। उन्होंने प्रैक्टिस कार्य में ही बहुत सारे केस लड़े और ख़ास करके जो पंचेत डैम है और मैथन डैम है, उनसे उनसे जो विस्थापित लोग हैं उनके लिए उन्होंने केस लड़े। साथ ही ही जो आसपास के जो मतलब जैसे धनबाद में स्टील प्लांट लगे हैं तो उससे बहुत सारे विस्थापित लोग हैं, उनके दुख दर्द को समझने वाला कोई नहीं, तो उन उनके लिए भी इन्होंने बहुत काम किया। समाज सुधारक के रूप में भी इनकी एक ख्याति है जो हम आगे थोड़ा और विशेष रूप से जानेंगे, लेकिन एक वकील के रूप में भी उन्होंने इस कार्य को बखूबी किया। हम आगे बढ़ते हैं और जानने का प्रयास करते हैं कि Binod Bihari mahto का जो राजनीतिक जीवन है वो कैसा था। दोस्तों, Binod Bihari mahto ने अपना राजनीतिक जीवन उन्नीस सौ बावन में ही शुरू कर दिया था और झरिया से उन्होंने बिहार विधानसभा के लिए चुनाव लड़े, पर वो उस चुनाव में हार गए। परंतु पुनः उन्होंने 1980 में टुंडी से बिहार विधानसभा के लिए चुनाव लड़े, जहां उन्हें जीत मिली और वह फिर लगातार 1980, 1985 में फिर सिंदरी से तथा उन्नीस सौ नब्बे नब्बे में पुनः टुंडी से तीन बार वह विधानसभा, बिहार विधानसभा के सदस्य चुने गए। एक बार वह उन्नीस सौ इक्यानवे में गिरिडीह लोकसभा क्षेत्र से वह सांसद भी चुने गए और लोकसभा में जाकर उन्होंने अपनी उपस्थिति दर्ज कराई और झारखंड के अपने झारखंड के जो हितों को उन्होंने पुरजोर तरीके से संसद में उठाया। जो महत्वपूर्ण कार्य और एक जिस चीज़ के लिए Binod Bihari mahto जाने जाते हैं वो उनका है झारखंड को अलग राज्य बनाने में इनका योगदान। दोस्तों, अगर झारखंड को अलग राज्य बनाया गया और आज हम जिस राज्य में रह रहे हैं एक सुविधा संपन्न और हम बुनियादी सुविधाओं से एक तरीके से लैस हैं, आज हमारे पास बिजली है और सुदूरवर्ती इलाकों में भी आज बिजली और पानी की अच्छी सुविधा है, तो इसके पीछे कहीं ना कहीं बिनोद बिहारी का हाथ है। इन लोगों ने जिस तरीके से अलग झारखंड राज्य का मांग किया, वह एक क्रांतिकारी बदलाव लेकर आया। ये मा, मैं मानता हूँ कि झारखंड बनने के बाद जो अपेक्षित बदलाव होने चाहिए, जो लोगों का अपेक्षित विकास होना चाहिए, शायद उतना नहीं हुआ। फिर भी जो कुछ भी आज हम देखते हैं, कहीं न कहीं यह झारखंड अलग होने के कारण ही देखते हैं। नहीं तो आज भी मुझे लगता है कि हमारा आदिवासी समाज या फिर जंगलों में रहने वाला समाज उन बुनियादी सुविधाओं से मरहूम रहता। तो एक अलग राज्य बनाने का जो ये आइडिया था, बिनोद बिहारी महतो, निर्मल महतो या फिर आप शिबू सोरेन, ए के राय, इन लोगों ने एक बहुत ही क्रांतिकारी काम कार्य किया झारखंड के लिए। अगला महत्वपूर्ण कार्य जो इन लोगों का है वह है झार झारखंड मुक्ति मोर्चा का गठन। Binod Bihari महतो झारखंड मुक्ति मोर्चा के फाउंडर सदस्य रहे हैं, उसके बुनियादी बुनियादी बुनियाद के सदस्य रहे हैं कह सकते हैं हम, जिसमें शिबू सोरेन थे, ए के राय थे, निर्मल महतो थे। इन लोगों ने मिलकर उन्नीस सौ बहत्तर में झारखंड मुक्ति मोर्चा की नींव रखी थी, जो जिसकी जिस पार्टी का भी सरकार है हेमंत सोरेन उसकी कमान संभाल रहे हैं। एक और जैसा कि हमने पहले भी बताया कि Binod Bihari महतो अपने समाज सुधारक कार्यों के लिए भी जाने जाते हैं, तो उन्होंने खास करके कुर्मी समाज में जो कुरीतियाँ थीं और कुर्मी समाज का जो अपना संस्कृति है, उन सबों को बचाने के लिए उन्होंने एक सामाजिक संगठन का नींव संगठन की नींव रखी, जिसका नाम उन्होंने शिवाजी समाज दिया। इस, इस शिवाजी समाज का जो मकसद था और जो इसकी विशेषताएं थी कुछ इस तरीके से थी कि कुर्मी समाज को यह मतलब Binod Bihari महतो का मानना था कि कुर्मी समाज को सूदखोरों से तथा कुर्मी समाज में जो जितनी भी बुराइयां फैली हैं उन सबों को दूर करने के लिए यह समाज कार्य करेगा। और उन्होंने बहुत सारे रैलियों और आंदोलनों में इस तरीके के कार्य किए जिससे कि समाज में फैली भ्रांतियों को और जो बुराइयां हैं, कुरीतियां हैं, उनको दूर किया जाए। एक और महत्वपूर्ण जो कारण थे इसके पीछे वह यह था कि कई ऐसा कुछ चल रहा था प्रैक्टिसेस कुर्मी समाज में, जहां ब्राह्मणिकल जो प्रैक्टिसेस थे उसको कुर्मी समाज अपना रहा था, जैसे जनेऊ धारण करना और अन्य कर्म कांडों में शामिल होना, वैश्य का वो अपने आप को कहना, इस तरीके की जो चीज़ें थी, इन सब भ्रांतियों को दूर करने का करने के उद्देश्य से Binod Bihari महतो ने यह शिवाजी समाज का स्थापना किया था। एक और महत्वपूर्ण मकसद जो था इसका वह यह था कि अपनी भाषा, संस्कृति तथा पर्व त्यौहार हैं उन सबों का संरक्षण महत्वपूर्ण है और हम अपने पर्व त्यौहार, अपनी भाषा और अपनी संस्कृति को जानें, यह भी इसका मकसद था। उसका संरक्षण भी करना एक मकसद था शिवाजी समाज का।
आगे हम जानेंगे Binod Bihari mahto का शिक्षा, संस्कृति तथा भाषा संबंधी विचार क्या थे। मुझे लगता है कि झारखंड के अगर हम शिक्षाविदों के नाम लें तो उनमें Binod Bihari mahto एक महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं। उनका एक बहुत ही प्रसिद्ध नारा है, पढ़ो और लड़ो। इस नारा का मतलब है कि जितनी भी समाज में बुराइयां हैं, कुरीतियां हैं, उनको अगर हम उनसे हम लड़ना चाहते हैं, उनसे हम लोहा लेना चाहते हैं, उनसे उनको हम बदलना चाहते हैं, तो सबसे पहली और प्राथमिक जो शर्त है, सबसे बड़ी शर्त है, वह यह है कि हम पहले पढ़ें चीज़ों को, समझें चीज़ों को, तब तो हम लड़ेंगे। सही गलत का फैसला किए बगैर हम लड़ नहीं सकते। अतः यह बहुत महत्वपूर्ण है कि हम सबसे पहले पढ़ें, तब हम अन्याय के खिलाफ लड़ सकते हैं। संस्कृति से संबंधित उनके जो विचार थे वो ये मानते थे कि हमारा जो पर्व है, टूसू, जितिया, कर्म, सोह, कर्मा, सोहराई और मानसा पर्व, इन सब पर्वों पर हमको फोकस करना चाहिए, न कि जो बाहरी के जो पर्व हैं या फिर बाहर के राज्यों से या फिर दूसरे जो जातियों या फिर दूसरी संस्कृतियों के हैं, उन सबों के प्रति हम ज़्यादा आकर्षित न हो और अपना जो है उस पर ज़्यादा फोकस करें। करमाली, खोरठा तथा अपने क्षेत्रीय भाषाओं के वो प्रबल समर्थक थे और वो चाहते थे कि हमारी जो अपनी क्षेत्रीय भाषाएं हैं उन सभी की पहचान बनी रहे, उसकी अस्मिता बची रहे और उन सबों को हम अपने पूरी गर्व के साथ बोलें। उनके ही प्रयासों से कुरमाली भाषा जो है रांची विश्वविद्यालय के जनजातीय एवं क्षेत्रीय भाषा विभाग में आज पढ़ाया जाता है। तो उन्होंने इन क्षेत्रीय भाषाओं को बहुत प्रमोट किया, उनको बहुत प्रोत्साहित किया। और उनका मानना था कि शिक्षित समाज ही गरीबी को कम करेगी, घटाएगी। अर्थात जैसे जैसे हमारी साक्षरता बढ़ेगी वैसे वैसे ही हमारा मतलब कि गरीबी कम होगी। अतः हम लोगों को गरीबी हटाने के लिए पढ़ना बहुत महत्वपूर्ण है। एक और महत्वपूर्ण जो उन्होंने कार्य किया और इसलिए उन्हें शिक्षाविद कहा जाता है, वह यह है कि उनकी जो संपत्ति है उनका ज़्यादातर हिस्सा लग जो हिस्सा है उन्होंने उस उन पैसों से, उन संपत्ति से उन्होंने विश्वविद्यालय विद्यालय और कॉलेज बना सॉरी विद्यालय और कॉलेज बनाए, जिससे कि अधिक से अधिक बच्चे पढ़ सकें और शिक्षित हो सकें। जैसा कि उनका मानना था कि जितने लोग पढ़ेंगे उतनी गरीबी घटेगी। कुछ और महत्वपूर्ण तथ्य जो उनके बारे में है वह यह है कि अगर हम राजनीतिक विचारधारा की बात करें तो वह मार्क्सवादी विचारधारा से प्रभावित थे और 25 साल तक वो, वो मार्क्सिस्ट पार्टी के सदस्य भी रहे। आ, उनको लगता था कि जो मार्क्सिस्ट विचारधारा है वह समाज के जो हाशिए पर जो लोग हैं उनकी बातों को सुनता है, किसान, मजदूर, श्रमिक, ये जो लोग हैं इन सबों की बातों को यह पार्टी सुनती है। इसलिए उस तरीके की विचारधारा था, कम्युनिस्ट पार्टी की विचारधारा से प्रायः मतलब कि प्रभावित थे। व्यक्तिगत जीवन की बात करें तो उनके पांच पुत्र थे और दो पुत्रियां थीं। एक पुत्र जो राजनीति में अभी भी सक्रिय है और टुंडी विधानसभा क्षेत्र से आजसू पार्टी की ओर से का सदस्य है। वो आजसू पार्टी की ओर से वह टुंडी विधानसभा क्षेत्र से एमएलए भी रह चुका है, विधानसभा सदस्य भी रह चुका है। तो धन्यवाद दोस्तों, आज था यह आज आज का था यह वीडियो। कैसा लगा आप लोगों को? आपकी प्रतिक्रियाएं और आपका जो सुझाव है आमंत्रित है। आपसे अपेक्षा है कि यह वीडियो का आप लाइक करें, कमेंट करें और शेयर कीजिए। धन्यवाद।